मुल्तानी मिट्टी के फेसपैक के फायदे। बेदाग दमकता चेहरा पाना हर किसी की चाहत होती है। इसके लिए लोग तरह तरह के जतन भी करते हैं। चेहरे की रंगत निखारने के लिए लोग केमिकल प्रोडक्ट्स तक का इस्तेमाल करने से नहीं हिचकिचाते। कई बार उठाए गए ये कदम चेहरे के नुकसान का कारण भी बन जाते हैं। ऐसे में दादी नानी के जमाने से उपयोग में लाई जाने वाली मुल्तानी मिट्टी आपके लिए वरदान साबित हो सकती है। मुल्तानी मिट्टी फेस पैक के फायदे। एक, एक्सफोलिएट। सामग्री। एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी, शहद आवश्यकतानुसार, गुलाब जल आवश्यकतानुसार। उपयोग का तरीका। मुल्तानी मिट्टी में गुलाब जल और शहद मिलाकर पेस्ट तैयार करें। इस मिश्रण को साफ चेहरे पर लगाएं और हल्के हाथों से मालिश करें। पेस्ट के सूखने के बाद चेहरे को गुनगुने पानी से धो लें। कैसे लाभदायक है? मुल्तानी मिट्टी में मौजूद मिनरल्स आपके चेहरे की गंदगी को निकालते हैं, जिससे रोम छिद्र खुलते हैं और त्वचा अंदर तक साफ होती है। वहीं मुल्तानी मिट्टी के साथ गुलाब जल और शहद चेहरे से मृत कोशिकाओं को हटाने का काम करते हैं। साथ ही इनमें मौजूद एंटीबैक्टीरियल गुण त्वचा में मौजूद सभी बैक्टीरिया को साफ करते हैं। ड्राई स्किन वाले इसका इस्तेमाल न करें। दो, चमकती त्वचा। सामग्री। आधा चम्मच मुल्तानी मिट्टी, टमाटर का रस आवश्यकतानुसार, आधा चम्मच चंदन पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। उपयोग का तरीका। ऊपर बताई गई सभी सामग्रियों को मिलाकर पेस्ट तैयार कर लें। अब चेहरे को धोकर तौलिए से सुखाएं। साफ चेहरे पर अब इसे फेस पैक की तरह लगाएं। इसके सूखने के बाद गुनगुने पानी से चेहरे को धो लें। कैसे लाभदायक है? मुल्तानी मिट्टी फेस पैक के फायदे केवल आपकी त्वचा से मृत कोशिकाओं को हटाने कर सीमित नहीं है, बल्कि यह चेहरे पर तुरंत चमक भी लाने का काम भी करते हैं। जैसे कि हम आपको ऊपर बता ही चुके हैं कि मुल्तानी मिट्टी आपकी त्वचा में मौजूद अशुद्धियों को साफ करती है। इसके साथ ही टमाटर, चंदन और हल्दी में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट चेहरे को आश्चर्यजनक रूप से चमक देने का काम करेंगे। तीन, तैलीय त्वचा से बचाए। सामग्री। एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी, आवश्यकतानुसार गुलाब जल। उपयोग का तरीका। अपने चेहरे को अच्छी तरह से धोकर तौलिए से पोंछ लें। एक कटोरे में मुल्तानी मिट्टी और गुलाब जल को मिलाकर पेस्ट तैयार कर लें। अब इस फेस पैक को आंखों और होंठों के नीचे की त्वचा से बचाकर पूरे चेहरे पर लगाएं। जब तक फेस पैक सूख न जाए, इसे लगा रहने दें। सूखने के बाद चेहरे को साफ पानी से धो लें। कैसे लाभदायक है? मुल्तानी मिट्टी फेस पैक के फायदे अनेक हैं। यह न सिर्फ त्वचा की गंदगी को निकालने में मदद करती है, बल्कि चेहरे में मौजूद तेल को सोखने का काम भी करती है। मुल्तानी मिट्टी के फेस पैक लगाने से त्वचा से निकलने वाले अतिरिक्त तेल को नियंत्रित किया जा सकता है।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।